Welcome to GKGS with Manish sir. आज 7 दिसंबर 2022 है और आज की जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का PDF Telegram पे मिलेगा और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आइए शुरू करते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, विश्व मृदा दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 5 दिसंबर को। अब विश्व मृदा दिवस तो अंतर्राष्ट्रीय मृदा विज्ञान संघ का मुख्यालय है वियना में और वियना है ऑस्ट्रिया की राजधानी। इसकी स्थापना हुई थी 1924 में और इसके अध्यक्ष हैं लॉरा वर्था रेयस सांचेज जो मैक्सिको के हैं। अब इस महीने में और कौन कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए? तो विश्व एड्स दिवस 1 दिसंबर को मनाया गया, बीएसएफ स्थापना दिवस 1 दिसंबर को मनाया गया, अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस 2 दिसंबर को मनाया गया, विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया गया? तो 2 दिसंबर को मनाया गया विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस। साथियों जानकारी अच्छी लगी आपको तो आप शेयर किया करो इसको, ठीक है साथियों। अब आगे है आपका राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस 2 दिसंबर को मनाया गया, अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांगजन दिवस 3 दिसंबर को मनाया गया, अंतर्राष्ट्रीय बैंक दिवस 4 दिसंबर को मनाया गया, भारतीय नौसेना दिवस 4 दिसंबर को मनाया गया, विश्व मृदा दिवस 5 दिसंबर को मनाया गया विश्व मृदा दिवस, और अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी दिवस भी आपका 5 दिसंबर को ही मनाया गया। तो ये थे आपके इस महीने के अब तक के मनाए गए महत्वपूर्ण दिवस। अब अगला प्रश्न है, संगम नौसेना अभ्यास का आयोजन भारत और किस देश के बीच हुआ है? तो संगम नौसेना अभ्यास का आयोजन भारत और अमेरिका के बीच हुआ है और यह भारत और अमेरिका के दोस्ती का प्रतीक है। ठीक है साथियों, यह हुआ कहाँ संगम नौसेना अभ्यास? तो गोवा में हुआ। गोवा में एक झरना मैंने आपको कई बार बताया है, तो आपको बताना है गोवा में कौन सा झरना है। इसका आयोजन, इस अभ्यास का आयोजन पहली बार 1994 में हुआ। अब नौसेना, तो नौसेना अध्यक्ष कौन है, भारतीय नौसेना अध्यक्ष कौन है, तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब इस साल कौन कौन से महत्वपूर्ण अभ्यास हुए आपके? तो वज्र प्रहार सैन्य अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच हुआ, युद्धाभ्यास सैन्य अभ्यास भारत और अमेरिका के बीच होता है, सिलिनेक्स सैन्य अभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच होता है, दोस्ती सैन्य अभ्यास भारत मालदीव और श्रीलंका के बीच, मित्र शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और श्रीलंका के बीच, समुद्र शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और इंडोनेशिया के बीच होता है समुद्र शक्ति सैन्य अभ्यास, सूर्य किरण सैन्य अभ्यास भारत और नेपाल के बीच, हैंड इन हैंड सैन्य अभ्यास भारत और चीन के बीच, वरुण सैन्य अभ्यास भारत और फ्रांस के बीच, संप्रीति सैन्य अभ्यास भारत और बांग्लादेश के बीच होता है संप्रीति सैन्य अभ्यास।
इंद्र सैन्य अभ्यास भारत और रूस के बीच होता है। अजय वारियर सैन्य अभ्यास भारत और ब्रिटेन के बीच। धर्म गार्जियन सैन्य अभ्यास भारत और जापान के बीच। बिम्बेक्स सैन्य अभ्यास भारत और वियतनाम के बीच होता है। अल नगाह सैन्य अभ्यास भारत और ओमान के बीच होता है। गरुड़ शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और इंडोनेशिया के बीच होता है। किसके बीच? तो भारत और इंडोनेशिया के बीच। ऑस्ट्रा हिंद 2022 सैन्य अभ्यास भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुआ। हरिमऊ शक्ति सैन्य अभ्यास भारत और मलेशिया के बीच। और संगम नौसेना अभ्यास जो हुआ आपका, ये किसके बीच हुआ? तो भारत और अमेरिका के बीच हुआ। साथियों, अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की पहली महिला और श्वेत जज कौन बनी है? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में। और अमेरिका का कौन सा नेशनल पार्क है जो ग्लोबल वार्मिंग के खतरे में आ गया है? इसका भी जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब अगला प्रश्न है आपका, दुनिया का पहला रियल टाइम गोल्ड एटीएम कहाँ लगाया गया है? तो दुनिया का पहला रियल टाइम गोल्ड एटीएम लगाया गया है आपका हैदराबाद में। और हैदराबाद जो राजधानी आपकी है वो तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है और हैदराबाद मूसी रिवर के किनारे है। अब देखो, यह रियल टाइम एटीएम है क्या, गोल्ड रियल टाइम एटीएम? तो यह सोना खरीदने और बेचने का कारोबार करने वाली गोल्ड सिक्का कंपनी के द्वारा यह एटीएम बनाया गया है हैदराबाद में। यह एटीएम सोने के सिक्के देती है तथा अपने डेबिट या क्रेडिट कार्ड से इस सोने के सिक्के को आप परचेज कर सकते हैं। यह एटीएम 0.5 ग्राम से 100 ग्राम तक के सोने की मात्रा के सिक्के को निकाल सकती है। ठीक है साथियों, और यह लगाया कहाँ गया है? हैदराबाद में। तो तेलंगाना की राजधानी है हैदराबाद और इसकी स्थापना हुई थी 2 जून 2014 को आंध्र प्रदेश से अलग होकर के। इसके गवर्नर हैं तमिलसाई सौंदरराजन, मुख्यमंत्री है के चंद्रशेखर राव और पाक कला का शहर बोलते हैं हैदराबाद को। काकतीय साम्राज्य का रुद्रेश्वर मंदिर या रामप्पा मंदिर यूनेस्को के विश्व धरोहर की सूची में शामिल हुआ है। साथियों, भारत के वर्तमान में अभी कितने विश्व धरोहर हैं और यूनेस्को के बारे में मैं आपको कई बार बताया हूं, तो आज बताना है कमेंट बॉक्स में आपको यूनेस्को के बारे में। कोंडा पोचंपा सागर परियोजना गोदावरी रिवर पर है और तेलंगाना में है। कालेश्वरम परियोजना गोदावरी नदी पर है और यह कहाँ है? तो तेलंगाना में है। बोनालू महोत्सव तेलंगाना में मनाया जाता है और कानुमा त्यौहार भी तेलंगाना में मनाया जाता है। साथियों, आदिपुरम महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। वर्ल्ड ग्रीन सिटीज अवार्ड 2022 किसने जीता? तो हैदराबाद ने वर्ल्ड ग्रीन सिटी अवार्ड 2022 जीता। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में किस मेट्रो ने 3140 मीटर लंबे डबल डेकर मेट्रो यानी कि वायडक्ट के निर्माण में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है? तो नागपुर मेट्रो 3140 मीटर लंबे डबल डेकर मेट्रो के निर्माण में गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। अब देखो, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? तो नितिन गडकरी है। ठीक है साथियों, कौन है? तो नितिन गडकरी है। साथियों, महिला और बाल विकास मंत्री कौन है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। हाल ही में भारत ने किस देश को दूध उत्पाद बढ़ाने हेतु तकनीकी सहायता प्रदान करने की घोषणा की है? तो भारत ने श्रीलंका के साथ दूध उत्पाद बढ़ाने के लिए तकनीकी सहायता प्रदान करने की घोषणा की है। अब श्रीलंका, तो साथियों सबसे पहले आपको बताना है कमेंट में इंग्लैंड के बारे में कि इंग्लैंड के प्रधानमंत्री कौन है, नेपाल के प्रधानमंत्री कौन है और भूटान के प्रधानमंत्री कौन है। तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और श्रीलंका के बारे में हम जानते हैं अभी। देखो, सबसे पहले यह जो आपका विकास किया जाएगा, राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड और अमूल ब्रांड की इसमें भागीदारी होगी। अब श्रीलंका में किया जाएगा तो श्रीलंका की राजधानी है श्री जयवर्धनपुरम कोट्टे। श्रीलंका के प्रेसिडेंट है रानी विक्रम सिंधे और श्रीलंका के प्राइम मिनिस्टर है दिनेश गुणवर्धन। कौन है साथियों? तो दिनेश गुणवर्धन है। अब अगला प्रश्न है आपका, सिटी फॉर जॉय पुस्तक के लेखक कौन है? तो सिटी फॉर जॉय पुस्तक के लेखक है डोमिनिक लेपियर। कौन साथियों? तो Dominique Lapierre city of joy पुस्तक के लेखक है। देखो, सिटी ऑफ जॉय पुस्तक के लेखक डोमिनिक लेपियर का 91 वर्ष की अवस्था में निधन हो गया है और इनके द्वारा फ्रीडम एट मिडनाइट नामक पुस्तक भी लिखा गया है और इन्हें यह एक फ्रांसीसी लेखक है तथा इन्हें भारत सरकार ने 2008 में पद्म भूषण से भी सम्मानित किया था। ठीक है, किससे? तो पद्म भूषण से भी सम्मानित किया था। अब अगला प्रश्न जानते हैं बुक के बारे में कि इस साल और कौन कौन से महत्वपूर्ण बुक आए। तो ममता बिहाइंड 2021 जयंत घोषाल के द्वारा लिखा गया है। The Angeles of Kailash पुस्तक सुबीरा प्रसाद के द्वारा लिखा गया है। A little boy of India Ruskin Bond, the angry river ये भी रस्किन बॉन्ड के द्वारा लिखा गया है। ठीक है साथियों, the dollar train trillion dream पुस्तक के लेखक है सुभाष गर्ग। फियरलेस गवर्नेंस पुस्तक के लेखक है Kiran Bedi. A history of Sriniketan के लेखक है Uma Das Gupta. The great tech game पुस्तक के लेखक है अरुंधति सूरी। बैचलर डैड पुस्तक के लेखक है Tusshar Kapoor. Tomb of sand के लेखक है Geetanjali Shree. A nation to protect के लेखक हैं प्रियम गांधी मोदी। उड़ान एक मजदूर बच्चे की पुस्तक के लेखक है Mithilesh Tiwari. The speed of cricket in India के लेखक है स्टीव शॉ। कौन है साथियों? तो स्टीव शॉ है। How to God its beauty के लेखक हैं सुधा मूर्ति। Will power के लेखक है सोजट मरीन। मुस्कुराते चंद लम्हे और कुछ खामोशियां के लेखक हैं Jeevesh Nandan. The philosophy of modern song Bob Dylan. From independence to self reliance पुस्तक के लेखक है Bimal Jalan. Nuclearisation of Asia के लेखक है रेने नाबा। कौन है? तो Rene Nava. The world a family history Simon Sebag के द्वारा लिखा गया है। निडर शासन अर्थात फियरलेस गवर्नेंस के लेखक कौन है? तो किरण बेदी है। फियरलेस गवर्नेंस के लेखक कौन है साथियों? तो किरण बेदी है। गोल्डन बॉय नीरज चोपड़ा के लेखक है नवजीत सिंह। और brave hearts of Bharat vignettes from India Indian history पुस्तक के लेखक है विक्रम सम्मत। और the Chipko movement the people's history के लेखक हैं कौन? तो शेखर पाठक है साथियों। कौन है? तो the Chipko movements the people's history के लेखक हैं शेखर पाठक। अब अगला प्रश्न है आपका, जगदीश चंद्र बोस एक सत्याग्रही वैज्ञानिक पर अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो इसका आयोजन किया जाएगा नई दिल्ली में। कहाँ किया जाएगा साथियों? तो नई दिल्ली में। देखो, जगदीश चंद्र बोस का नाम चंद्रमा के गड्ढे के नाम को भी रखा गया है, जगदीश चंद्र बोस का नाम। साथियों चंद्रमा, तो आपको बताना है चंद्रमा के बारे में कि भारत ने चंद्रयान 1 कब लॉन्च किया और चंद्रयान 2 कब लॉन्च किया। इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अर्थात चंद्रयान 1 और चंद्रयान 2 के बारे में आप जितना भी जानते हो सारी जानकारी देनी है कमेंट बॉक्स में आपको। ठीक है साथियों, उसके बाद कल भी मैं बताऊंगा आपको चंद्रमा में चंद्रयान के बारे में। इन्होंने बेतार संचार की खोज की थी। ठीक है, किसने? तो जगदीश चंद्र बोस ने। और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग संस्थान द्वारा इन्हें रेडियो विज्ञान के जनक के रूप में जानते हैं। तो साथियों रेडियो बिना विज्ञान के जनक के रूप में जानते हैं किसे? तो जगदीश चंद्र बोस को। ठीक है साथियों, अब दिल्ली, तो दिल्ली में और कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न बन सकते हैं दिल्ली से? तो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो नई दिल्ली में है और इसका स्थापना हुआ 1939 में। राष्ट्रीय क्रेडिट कोर एनसीसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना कब हुई थी? तो 1948 में हुई थी। भारत तिब्बत सीमा पुलिस की स्थापना 1962 में हुई। सीमा सुरक्षा बल की स्थापना 1965 में हुई। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड की स्थापना 1984 में हुई। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की स्थापना 1969 में हुई। हुमायूं का मकबरा हाजी बेगम के द्वारा बनाया गया था। सफदरगंज का मकबरा शुजाउद्दौला के द्वारा बनवाया गया था। खिड़की मस्जिद का निर्माण गयासुद्दीन तुगलक के द्वारा करवाया गया। हुमायूं का मकबरा, कुतुब मीनार को 1993 में और लाल किला को 2007 में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था। किसमें? तो वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया गया था यूनेस्को के। किसको? तो हुमायूं के मकबरा को और कुतुब मीनार को।
ठीक है साथियों, अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में लोंगेवाला युद्ध की 51वीं वर्षगांठ पर किस राज्य में पराक्रम दिवस मनाया है? तो यह मनाया है राजस्थान ने 51वीं लोंगेवाला युद्ध की 51वीं वर्षगांठ पर पराक्रम दिवस। किसने मनाया साथियों? तो राजस्थान ने मनाया। देखो 1971 में भारत और पाकिस्तान के बीच जो युद्ध हुआ था उसी जीत के उपलक्ष्य में यह मनाया गया। तो कब मनाया गया? तो 5 दिसंबर को मनाया गया पराक्रम दिवस। किस राज्य के द्वारा? तो राजस्थान के द्वारा। तो राजस्थान की राजधानी है जयपुर। राजस्थान के गवर्नर है कलराज मिश्र। राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। राजस्थान में राज्यसभा 10 है और लोकसभा 25 है। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, डेजर्ट राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो राजस्थान में है। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान या केवलादेव घना पक्षी विहार ये भी राजस्थान में है और इसे बोलते हैं पक्षियों का स्वर्ग। रणथंभौर नेशनल पार्क कहाँ पे है साथियों? तो राजस्थान में है। भारत का पहला अंगदाता स्मारक कहाँ बना? तो जयपुर में बना, जिसे बोलते हैं पिंक सिटी। सौभाग्य योजना के तहत सौर विद्युतीकरण में प्रथम स्थान पर राजस्थान रहा। अब सर सौभाग्य योजना, तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस का नाम सुने होंगे आप लोग, क्योंकि मैं कई बार आपको बताया हूं। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस का मुख्यालय कहां पर है? तो गुरुग्राम में है। तो इंटरनेशनल सोलर अलायंस की अध्यक्षता किस देश को मिली है और इसके उपाध्यक्ष कौन है? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और इसमें वर्तमान में कितने देश शामिल है इंटरनेशनल सोलर अलायंस में? गर्भवती महिलाओं के लिए विशेष देखभाल अभियान आंचल शुरू किया राजस्थान ने। ठीक है साथियों, खादी कपड़े से बना दुनिया का सबसे बड़ा राष्ट्रीय ध्वज राजस्थान में फहराया गया, राजस्थान के जैसलमेर में। रामगढ़ विषधारी बाघ अभ्यारण्य भारत का 52वां बाघ रिजर्व बना और 53वां है रानीपुर बाघ अभ्यारण्य जो उत्तर प्रदेश में है। खेल दिवस के अवसर पर राजीव गांधी ग्रामीण ओलंपिक खेल 11,000 पंचायतों में आयोजन किया गया। भारत की पहली G20 Sherpa बैठक कहाँ हुई? तो उदयपुर में हुई। ठीक है साथियों, भारतीय सेना के सुदर्शन चक्र कोर द्वारा सुदर्शन प्रहार अभ्यास का आयोजन कहाँ किया गया? तो राजस्थान में किया गया। अब अगला प्रश्न है आपका, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक विमानन संगठन की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश वैश्विक विमानन सुरक्षा रैंकिंग सूचकांक में प्रथम स्थान पर है? तो सिंगापुर वैश्विक विमानन सुरक्षा सूचकांक में प्रथम स्थान पर है। इसमें भारत का स्थान कितना है? तो 48 है, जबकि चाइना का स्थान 49 है। अब इस साल में और भी बहुत सारे सूचकांक या इंडेक्स आए हैं, उसको भी देखते हैं। विश्व खुशहाली सूचकांक में प्रथम स्थान पर फिनलैंड है और भारत का स्थान कितना है? तो 136 है। वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में आइसलैंड प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान कितना है? तो 135 है। ग्लोबल जेंडर गैप 2022 में आइसलैंड प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान कितना है? तो 135 है। ठीक है साथियों, अब देखो आगे, Commitment to reducing inequality index 2022 में नॉर्वे प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान 123 है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में 107 देश प्रथम स्थान पर है, जिनमें से कुछ देश आपके हैं चीन, हंगरी, मोंटेनेग्रो, उज्बेकिस्तान, रूस और सऊदी अरब सहित 17 देश जो आपके हैं वो प्रथम स्थान पर है। ठीक है, और भारत का स्थान कितना है तो 107 है। सॉरी साथियों, फिर सही कर रहा हूं मैं इसको। ग्लोबल हंगर इंडेक्स में भारत का स्थान 107 है और चीन, हंगरी, मोंटेनेग्रो, उज्बेकिस्तान, रूस और सऊदी अरब सहित 17 देश जो आपके हैं ये ग्लोबल हंगर इंडेक्स में प्रथम स्थान पर है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में नॉर्वे प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान 150 है। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक में प्रथम स्थान पर नॉर्वे है और भारत का स्थान 180 है। सामूहिक हत्याओं और उचित जोखिम में प्रथम स्थान पर पाकिस्तान है, जबकि भारत का स्थान 8वां है। वैश्विक विमानन सुरक्षा सूचकांक में प्रथम स्थान पर सिंगापुर है, जबकि भारत का स्थान कितना है तो 48 है भारत का स्थान। तो ये थे साथियों इस साल के महत्वपूर्ण इंडेक्स। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में किस बैंक ने बैंकों से bank of the year award 2022 सम्मानित किया गया है? तो हाल ही में किस बैंक को bank of the year award 2022 से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है केनरा बैंक को। साथियों क्वेश्चन सही कर लेना आप कि हाल ही में किस बैंक को bank of the year award से सम्मानित किया गया है? तो केनरा बैंक को सम्मानित किया गया है। अब केनरा बैंक, तो केनरा बैंक की राजधानी क्या है? तो बेंगलुरु है। और केनरा बैंक की स्थापना कब हुई? तो 1 जुलाई 1901 को केनरा बैंक की स्थापना हुई। कब साथियों? तो 1 जुलाई 1901 को केनरा बैंक की स्थापना हुई। और केनरा बैंक के MD and CEO कौन है? तो लिंगम वेंकट प्रभाकर केनरा बैंक के MD and CEO हैं। CEO का फुल फॉर्म होता है चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में किसे स्मार्ट वॉच कंपनी नॉइज का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? तो विराट कोहली को स्मार्ट वॉच कंपनी नॉइज का ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है। अब ब्रांड एम्बेसडर के बारे में बात करते हैं तो फिनो पेमेंट बैंक के ब्रांड एम्बेसडर है पंकज त्रिपाठी, रियलमी के ब्रांड एम्बेसडर है KL Rahul, good dot के ब्रांड एम्बेसडर है नीरज चोपड़ा, गेम 24x7 के ब्रांड एम्बेसडर है ऋतिक रोशन, गेमिंग ऐप A23 और थम्सअप के ब्रांड एम्बेसडर शाहरुख खान है, एडिडास के ब्रांड एम्बेसडर टेनिस खिलाड़ी मनिका बत्रा, डाबर रेड पेस्ट के ब्रांड एम्बेसडर हैं अमिताभ बच्चन और सुपर फूड ब्रांड पिंटोला के ब्रांड एम्बेसडर कौन है?
सुनील छेत्री हैं। कौन है साथियों? सुनील छेत्री हैं। मैक्स लाइफ ने अपना ब्रांड एम्बेसडर किसे बनाया? तो रोहित शर्मा और रितिका सजदेह को बनाया। फायर बोल्ट के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो कियारा आडवाणी है। स्विट्जरलैंड टूरिज्म के friendship brand ambassador Neeraj Chopra है। और निक्षय मित्र के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? तो डॉक्टर दीपा मलिक है निक्षय मित्र के ब्रांड एम्बेसडर। तो ये थे साथियों महत्वपूर्ण वाले ब्रांड एम्बेसडर। ठीक है साथियों अभी आज ही आपका नोटिफिकेशन आया है SSC CHSL 10+2 का, तो वो जो बच्चे उसके लिए एलिजिबल हैं आप, तो वो बच्चे फॉर्म डाल लेंगे, उसका भी मैं क्लास दूंगा आपका डेली बेसिस पे जीके का। ठीक है साथियों, अब देखो कल मैंने आपसे पूछा था कि किस राज्य में वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट योजना की शुरुआत की गई है, तो उत्तर प्रदेश में वन डिस्ट्रिक्ट वन स्पोर्ट योजना की शुरुआत की गई है। आज का आपका प्रश्न है साथियों, the Chipko movement the people's history नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और आज आपको 5 पुस्तक नए पुस्तक के बारे में बताने हैं कि 5 नए पुस्तक कौन कौन से लिखे गए और किस लेखक के द्वारा लिखे गए। तो साथियों ये था आज का आपका करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।